भाइयों, कैसे हैं आप सब। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं रेलवे ग्रुप डी के टॉप 5 जोन के बारे में कि टॉप 5 हाई कट ऑफ वाला जोन कौन कौन से हैं, उनके बारे में आपको डिटेल्स बताने वाले हैं कि उस जोन में टोटल कितना फॉर्म फिलअप हुआ है, टोटल कितना वैकेंसी है, पर सीट कंपटीशन लेवल क्या है और वो कौन कौन से जोन है। कितना भी हाई कट ऑफ जोन होगा लेकिन पिछले वाले ग्रुप डी से इस बार का कट ऑफ लो ही रहने वाला है, क्योंकि वैकेंसी दिए हुए 4 साल हो गया और जितना भी अच्छा अच्छा लड़का है उनका कहीं ना कहीं दूसरे विभाग में जॉब हो गया है। बहुत कम बच्चा ही एग्जाम देने वाला है, ज़्यादा से ज़्यादा देगा तो 50 से 55% बच्चा ही एग्जाम देगा, इसलिए इस बार कंपटीशन लेवल बहुत कम रहने वाला है। चलिए आज के वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। देखिए लिखा है RRC group D 2022 top 5 high cut off zone 2022 में किस किस बोर्ड का हाई कट ऑफ रह सकता है। तो देखिए यहाँ जोन है, फॉर्म फिलअप है, वैकेंसी है, पर सीट कंपटीशन लेवल है। अगर वीडियो पसंद पड़ रहा है तो अपने भाई के लिए एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि रेलवे का सबसे सटीक विश्लेषण और कोई भी रेलवे का टॉपिक बहुत अच्छा से इस पर बताया जाता है। देखिए एक नंबर में है NAR Allahabad. Allahabad जो जोन है वहाँ पर टोटल फॉर्म फिलअप हुआ है 9,11,082, टोटल वैकेंसी है 4,730। 4,730 से इसमें भाग दीजिएगा तो पर सीट कंपटीशन लेवल 192 आ गया, लेकिन 192 नहीं है, इसका 50% अगर निकालते हैं तो पर सीट आपका 96 बचा हुआ, और 96 जो हुआ मेरिट के लिए हुआ, पीटी के लिए मात्र 3 गुना <coughs> रिजल्ट देगा तो एक सीट पर खूब हुआ तो आपको 30 से 32 लड़का फाइट कर रहा है। दूसरा आपका हाई कट ऑफ जोन है जयपुर जोन। यहाँ पर टोटल 9,61,027 बच्चों ने फॉर्म फिलअप किया है। टोटल वैकेंसी है 5,249, पर सीट कंपटीशन लेवल 183 है। इसका भी 50% निकालिएगा तो यहाँ पर भी कंपटीशन लेवल बहुत कम है। बहुत कम का मतलब पिछले बार से कम रहने वाला है। तीसरा है ECR Hajipur. Hajipur जो जोन है वहाँ पर टोटल 5,73,340 बच्चों ने फॉर्म फिलअप किया है। टोटल वैकेंसी 3,563 है। यहाँ पर पर सीट कंपटीशन लेवल 161 है। यहाँ पर भी किसी भी जोन में ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा एग्जाम देगा तो कितना देगा, 50% देगा। चौथा आपका जोन है गोरखपुर। गोरखपुर में टोटल फॉर्म फिलअप हुआ है 6,20,825। यहाँ पर टोटल वैकेंसी है 4002 और पर सीट कंपटीशन लेवल कितना है 155। पांचवा आपका जोन है NR New Delhi. New Delhi zone में इस बार सबसे ज़्यादा फॉर्म फिलअप हुआ है, सबसे ज़्यादा वैकेंसी भी है। यहाँ पर 19,03,729 बच्चों ने फॉर्म फिलअप किया है। टोटल यहाँ पर वैकेंसी 13,153 है। पर सीट कंपटीशन लेवल 144 है। ये जोन जो है आपका इस बार का टॉप 5 कट ऑफ जोन है। यहाँ पर पर सीट कंपटीशन लेवल भी ज़्यादा है, लेकिन पिछले बार से कम कम ही कट ऑफ रहेगा। रेलवे का कम समय में अच्छा तैयारी कैसे करें, मॉक टेस्ट कैसे लगाएं, 20 दिन में अपना अच्छा स्टडी प्लान कैसे बनाएं, इन सभी चीज़ों का हम वीडियो पिछले वीडियो में बता चुके हैं। अगर आप जाकर उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। अगर आज का मेरा वीडियो पसंद पड़ा है तो अपने भाई के लिए एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।